नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो रिपोर्ट में। और आज 2019 से 22 सेशन की परीक्षा को लेकर के बात करेंगे। कई छात्रों के जो है मन में तरह तरह के सवाल आ रहे हैं। कई छात्र कह रहे हैं कि सब्सिडरी पेपर का जो है कुछ सब्जेक्ट का रूटीन जो है अलग तरीके से छापा गया है। तो इस साल यूनिवर्सिटी ने पहली बार ऐसा किया है कि परीक्षा कार्यक्रम में सब्सिडरी सब्जेक्ट को उल्टा पलटी करके छापा गया है और उल्टा पलटी डेट पे जो है परीक्षा भी लिया जा रहा है। अब चलिए इन सारी बातों पे आगे चर्चा करेंगे, उससे पहले बात कर लेते हैं कि यूनिवर्सिटी ने कल क्या कारनामा किया है। कैलेंडर और अब तक के जो तैयार डिग्री की सूची जो राजभवन को भेज दी है, बताया है कि कौन सी परीक्षा कब कब होगी। 2020 से 23 सेशन हो गया, 2019 से 22 सेशन का तो खैर अभी सेशन ख़त्म ही होना था, तो उनके लिए फ़िलहाल जो पहले ही रिपोर्ट दे दी थी कि दिसंबर तक जो इनका सारा मामला ख़त्म कर दिया जाएगा और फरवरी तक इनकी डिग्री हाथ में दे दी जाएगी 2019 से 22 सेशन वालों का। और आज की हेडलाइन में आप देखेंगे 27 से नए कार्यक्रम पर होगी पार्ट टू की परीक्षा। कई छात्रों ने कहा कि हमारा जो है एयरफोर्स का एग्जामिनेशन होने वाला है 27 तारीख को। कई छात्रों ने बोला कि दो एग्जामिनेशन हम छोड़ देंगे तो क्या होगा। तो चलिए इसके ऊपर जो है आपको हम कुछ चीज़ें बता देते हैं। अगर आप तीन सब्जेक्ट में फ़ेल होते हैं तो आप फेल माने जाते हैं, यानी कि आप अगले सेशन में जो है नहीं भेजे जाएंगे, अगले क्लास में नहीं भेजे जाएंगे। तो अगर आप दो सब्जेक्ट में फ़ेल होते हैं तो क्या होता है, तो आपको जो उस फेल सब्जेक्ट का दोबारा से जो है पेपर देना पड़ता है अपने पीछे वाले सेशन के साथ। तो जो भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन छोड़ रहे हैं वो ये बात जान ले कि आपको इसका एग्जामिनेशन देना होगा। आपके पीछे से जो 2020 से 23 सेशन के स्टूडेंट आ रहे हैं उनके साथ बैठ करके पार्ट टू की परीक्षा देनी होगी और क्लियर कर लेना रहेगा अपना जो भी पेपर है उसको। और कुछ स्टूडेंट अब admit card के लिए भी जानना चाह रहे हैं तो admit card के लिए थोड़ा सा जो है धैर्य रखिए, वो भी हम बताएंगे। इससे पहले जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम छोड़ेंगे उनको मैं आगाह कर देता हूं कि जब आपका एग्ज़ाम छूट जाता है और आपने बैक सेशन के साथ अपना पेपर क्लियर करते हैं आप, उसके बाद जब रिजल्ट बनने की जब बात आती है, मतलब कि आपका पार्ट टू में जो वो मार्क्स जोड़ना है, एक नया रिजल्ट बना करके यूनिवर्सिटी को देना होता है, ये सारी जब बात आती है, या फिर फाइनल ईयर का मार्कशीट जब बनता है, यानी कि पार्ट थ्री का जब मार्कशीट बनता है, आपके जो है चप्पल घिस जाते हैं कॉलेज से यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी से कॉलेज दौड़ते हुए, और फिर जो है आपका कहीं जा कर के कई महीने बाद जो है आपका रिजल्ट सुधरता है। तो मैं ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि मान लीजिए कि आपका जो है क्लियर हो जाता है पेपर, तो रिज़ल्ट में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एग्ज़ाम छोड़ना चाहते हैं, एग्ज़ाम देना चाहते हैं। कई छात्राओं ने जो ये भी पूछा है कि हम दो एग्जामिनेशन छोड़ देंगे ऑनर्स का और बाकी सब्सिडी दे लेंगे तो क्या होगा। आप दो एग्जामिनेशन छोड़ दीजिए ऑनर्स का, बाकी सब्सिडी दे लीजिए, कोई बात नहीं है, आप प्रमोटेड हो जाइएगा अगले सेशन में, और इसके बाद जो पीछे वाले सेशन के साथ आपको परीक्षा देनी होगी। जो भी 2019 से 22 सेशन के पार्ट टू के स्टूडेंट हैं, जिनको भी मैंने कहा है कि b.sc, b.com और बी ए का अलग से जो है आपको रूटीन समझाएंगे, तो आप लोग जो है इस वीडियो के लिए इंतज़ार करिए। आज जो है सारी वीडियो रिलीज़ कर दी जाएगी शाम तक। तो आप लोग जो हमारे चैनल को अगर अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच तक।
अपने ClickToday चैनल को जो है शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करवाइएगा। चलिए, जो चीज़ें गड़बड़ है वो हम आपको बताते हैं कि पहली बार ऐसा यूनिवर्सिटी ने किया है कि एमआईएल की परीक्षा जो है बीच में ले ली है, उसके बाद भी तक जो है सब्सिडरी की परीक्षा चलाई है। जैसा कि आप 24 तारीख को देख रहे हो कि ए I H and सी की परीक्षा सब्सिडरी की और पी यानी कि प्लानिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट की परीक्षा ली जा रही है एमआईएल पेपर के बाद। तो एमआईएल का जब पेपर हो जाता है उसके बाद कोई पेपर ऐसे बचता नहीं है, लिया नहीं जाता है। सेकेंड सिटिंग में भले ही रहता है उसी डेट को, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ है कि एमआईएल की परीक्षा के बाद तक जो है सब्सिडरी की पेपर ली गई हो, क्योंकि ऐसे में जो है फ्लो बिगड़ जाता है स्टूडेंट्स का। लेकिन यूनिवर्सिटी ने इस बार जो है ये नया कारनामा किया है कि रूटीन पे सब्सिडरी की जो पेपर है एमआईएल के परीक्षा के बाद तक जो ली है। हिस्ट्री सब्सिडी देख लीजिए चौबीस तारीख को सेकेंड सिटिंग में, फिर पॉलिटिकल साइंस जो है पच्चीस तारीख को सेकेंड सिटिंग में ली जा रही है। फिर जो छब्बीस तारीख को तो खैर सेकेंड सिटिंग में तो हालांकि हो जाती थी परीक्षा एमआईएल के बाद जो हो जाती थी, लेकिन ये जो है अलग तरीके से इस बार रूटीन देखने को मिल रहा है। आ, अगर कॉमर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले बिजनेस लॉ, फिर आता है स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग, फिर आता है मनी एंड बैंकिंग, उसके बाद आता है प्लानिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, उसके बाद आता है कहीं जाकर के एमआईएल हिंदी पचास मार्क्स पचास मार्क्स या फिर हंड्रेड मार्क्स हिंदी। तो इस तरीके से बहुत सालों से परीक्षा ली जा रही थी, लेकिन इस बार जो है चेंज कर दिया गया है, इसे जो है डेट बदल दिया गया, यानी कि पहले एमआईएल की परीक्षा होगी, उसके बाद पीईडी की परीक्षा होगी, और पहले एमआईएल की परीक्षा लेने के बाद फिर हिस्ट्री सब्सिडी की परीक्षा होगी। तो कुछ इस प्रकार से रूटीन को जारी किया है। कई छात्र कह रहे हैं कि इस रूटीन को कैंसिल किया जाएगा, तो जी नहीं, ये रूटीन कैंसिल नहीं होने वाली है, जैसा है वैसा ही रहेगा। और admit card आज से आपके कॉलेज में भेजा जाएगा, कल परसों से आपके कॉलेज में admit card ऑफलाइन के माध्यम से मिलने लगेगा। तो आज से जो भेजने का कार्य शुरू किया जा रहा है admit card का, और admit card का कार्य खत्म होते ही जो है आप लोग को अपने कॉलेज से रिसीव करना रहेगा ऑफलाइन के माध्यम से। रजिस्ट्रेशन स्लिप और एडमिशन चालान पार्ट टू वाला लेकर के जाएंगे तो आपका admit card आपको दे दिया जाएगा, या फिर बोला जाएगा कि अपना पार्ट वन का जो admit card लेकर के, बहुत सारे कॉलेज में अलग अलग रहता है, लेकिन आप रजिस्ट्रेशन स्लिप भी लेकर के जाओगे तो आपका admit card आपको दे दिया जाएगा, ठीक है। और इसके बाद बता दें कि जो स्टूडेंट अभी तक Question Bank नहीं परचेज़ किए हैं, पूछ रहे हैं कि कहाँ से परचेज़ करें, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है Part 2 Question Bank, उसके आगे जो लिंक है उस पर क्लिक करके जा करके ऑनलाइन जो परचेस कर सकते हैं। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में भी जो है लिंक पिन किया हुआ है, वहाँ से भी आप परचेस कर सकते हैं। तो Question Bank आपको परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा मदद देगी। इसके बाद कई ऐसी भी वीडियोज़ आएंगी कि आपको परीक्षा में कैसे लिखना है, परीक्षा जो कि आपकी सब्जेक्टिव तौर पे हो रही है तो सारा सब्जेक्ट का परीक्षा सब्जेक्टिव ही लिया जाएगा। और कई छात्र कह रहे हैं कि ये बता दीजिए कि कितना क्वेश्चन हमें नॉन हिंदी में अटैम्प्ट करना हो, कितना क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के लिए कहा जाएगा। इन सभी चीज़ों के ऊपर वीडियो जो है लगातार आती रहेगी, तो हमारे साथ जुड़े रहिए। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।